तो नाम में क्या रखाया बात करते हैं काम की आज की वीडियो में आपको बताने वालूँ पेटियम के बारे में दोस्तों मेरे साथ क्या हुआ मेरा पेटियम मेरा पेटियम अकाउंट अपने आप एटोमेटिक लॉग अट हो गया और दोबारा जब मैं उसे लॉग इन करने जा रहा था तो कुछ इस तरह का मैसे शो हो रहा था तो मुझे पता नहीं चल रहा था अब क्या करूं तो उसके बाद मैंने उसे अच्छी तरह से बढ़ा और मुझे पता चल गया इसे कैसे ठीक करना अगर आप भी सीखना चाहते हैं आप भी जानना चाहते हैं आपके साथ भी फरमेशन से रिलेटटड कोई प्राब्लम आ रही है तो उसको ठीक करने के लिए वीडियो को शुरुत से ले कहला तक चुरूर देखना चली दोस्तों बीना समागवाई वीडियो को शुरू करते हैं उसके लिए आपने क्या करना होता है ठीक है ना सैटिंग में जाने के वाद आपने ढूंड़ना होता है एप्लिकेशन मनेजर या फिर एप मेनेजर होगा हो सकता है एप मनेजमेंट हो तो अलग अलग फोन में यह थोड़ा बहुत उसका नाम चेंज हो सकता है ठीक है जहां जहां सैटिंग में आपको कहा मिलेगा देखिए थोड़ा नीचे जाते हैं यहां देखिए अडिशनल सैटिंग होता है इस पर क्लेक कीजिए अगर आपके पास यही फोन है तो बहुत असानी होगी नहीं थोड़ा आपको मुश्किल होगा टूड़ने में ठूड़ लेजी बस यहां देखिए एप्लिकेशन मनेजमेंट लिखा हुए है आपके में में एप मनेजर भी हो सकता है तो आपने बस ठूड़ लेना है कहीं भी हो कुछ भी हो एप एप्लिकेशन के बार में ठीक हम जहां जिसमें सारी अप्लिकेशन की तो इस पर खले करता हूँ मिन्तिता हूं अब जहां प्रमिशन से related कोई problem है तो जहां से ठीक हो सकती है जहां आपने क्या करना है permission monitor पे click करना है जहां पे click करने के वाद देखिए जिए सारे के सारे बटन आपके on होने चाहिए मैंने पहले ही on कर रखे हैं अच्छा आपने इसे on रखना है अगर आपका कोई भी बटन इसमें off है तो उसे on कर दीजिए जो भी आपकी problem है वो ठीक हो जाएगी कोई भी problem आपको नहीं आएगी permission से रिलेटर ठीक है इस तरह से आप ठीक कर पाओगे अपनी problem को तो भी अच्छा लगा like and share कीजिए मिलेगा अगली पीडियो में